दोस्तो आज मैं आपसे बात करूँगा हम सभी की फेवरेट चीज चॉकलेट के बारे में यूँ तो आज के दिन बजार में बहुत सारे ब्रैंड्स की चॉकलेट मिल जाएंगी मगर कैटबरी की तो बात ही अलग है और अगर हम बात करें इसकी डैरी मिलक चॉकलेट की तो वो तो पूरे वर्ल्ड में फेमस है और चाहे बच्चे हों जांबूडे ही क्यों ना हों चॉकलेट का नाम सुनकर ही सब के चेहरे पर समाईल आ जाती है दोस्तो कहानी की शुरुवात होती है जॉन कैटबरी नाम के एक बच्चे से जिसका जर्म 217 साल पहले बर्मिंगम सीटी में हुआ था असल में जॉन जिस दर्म से तालुक रखते थे उस दर्म के लोगों की अपनी ही अलग मानेताएं थी और उस दर्म के लोग किसी भी चर्च जहां किसी भी दार्मिक स्थान से नहीं जुड़े थे क्योंकि उनकी सोच थी कि उनके और ईश्वर के बीच पे कोई नहीं आना चाहिए इन्हीं सब मानेताओं की वज़ा से उन्हें किसी भी अच्छे स्कूल में एडमीशन मिलने में काफी जादा दिक्कत होती थी और साथ ही साथ ना तो वो किसी तरह की जॉब कर सकते थे और ना ही वो सेना में बरती हो सकते थे जिसके चलते जॉण के पास सिर्फ एकी ऑप्शन बज़ता था और वो था अपना खुद का बिजनस करना दोस्तो आगे चलकर जॉण ने अपने दरम के स्कूल से पढ़ाई खत्म करने के बाद पॉकिट मनी के लिए एक कॉफी शॉप में काम किया और इसके थोड़े ही समय बाद 1824 में उन्होंने खुद का एक दुकान खोला जहां पर वो कॉफी चाए और चॉकलेट ड्रिंग को बेचा करते थे दीरे दीरे जॉण ने ये देखा कि लोग उनकी चाए और कॉफी की बजाए उनके चॉकलेट ड्रिंग को ज़ादा पसंद करते हैं और इसी वज़ा से 1831 में अपने चाए और कॉफी के उशोड कर उन्होंने सिर्फ चॉकलेट ड्रिंग पर फोकस किया जिसके बाद कॉवालिटी अच्छी होने की वज़ा से चॉकलेट ड्रिंग की डिमाइड और भी ज़ादा तेजी से बढ़ने लगी अपने काम को आगे बढ़ता देखकर जॉण ने उसी साल चॉकलेट ड्रिंग के 16 निउ वराइटीस अपने मेन्यू में एड़ किये देखते ही देखते अगले 15 सालों में जॉण अपने एरिया में स्पेशल कैटबरी चॉकलेट ड्रिंग के लिए काफी ज़ादा फेमस हो गए दोस्तो इसके बाद आगे चलकर जॉण ने 1847 में अपने बाई बेन्यामिन को भी इस बिजनस में शामिल किया और उन दोनों ने मिलकर ब्रीज स्टेट पर एक बहुत बड़ा कारखाना खोला दोस्तो कैटबरी की ये खासियत तो हमेशा से ही रही है कि अपनी बेस्ट क्वालिटी के लिए जानी जाती है जिसके चलते 1854 में रानी विक्टोरिया में इसे रॉयल वेरिंट का सर्टिफकेट दिया और रॉयल वेरिंट का सर्टिफकेट सिर्फ उनी चीजों को दिया जाता है जिनकी क्वालिटी एक दम दाब एस्टो और जिन चीजों को राजा महाराजे भी खा सकें दोस्तों इस समय कैटपरी पूरे ब्रिटन में काफी जादा फेमस सोच चुकी थी लेकिन आगे चलकर अठारंसो साथ में जॉन और उनके बाई के बीच कुछ कहा सुनी होने के चलते उनके बाई बेंजामिन ने जॉन से अलग होने का फैसला किया इसके बाद तो जॉन की उमर भी उनके काम पर काफी जादा असर डाल रही थी जिसके चलते जॉन ने अपने दोनों बेटों को भी इस काम में चामिल किया जिनका नाम रिचेड कैटपरी और जॉर्ज कैटपरी था दोस्तों कमपनी में आने के साथ ही रीचेड और जॉर्ज ने कमपनी के लिए काफी ज़ादा नियू आइडियास ट्राइ किये और उनके आइडियास काफी ज़ादा काम याप भी रहे इसके बाद पूरे ब्रिटेंड में अपना काम जमाने के बाद कैडबरी ने 1870 से दूसरे देशों में भी कैडबरी को बेजना शुरू किया लेकिन इसी बीच 11 मई 1889 को कैडबरी के फाउंडर जॉन कैडबरी की मौथ हुई और अगले 10 साल के अंदर ही रीचेड की भी मौथ हो गई जिसके बाद जॉर्ज कैडबरी ने इस कॉम्पनी को एक नई उचाई तक पहुचा दिया और 1905 में उन्होंने कैडबरी की सबसे फेमस चॉकलेट डेरी मिलक का आविशकार किया जिसके लिए वो 1897 से ही रिसर्च में जुटे हुए थे दरसल जॉर्ज कैडबरी डार्क चॉकलेट के साथ कुछ नयां बनाने में लगे हुए थे जिसके लिए उन्होंने चॉकलेट पाउडर में चीनी और दूद मिलाया और इसके मिक्सचर को टेस्ट करने पर उन्हें इसका स्वाद बिलपुल लाजवाब लगा और इसके सूपने पर टेस्ट करने पर तो इसका स्वाद और भी जादा कमाल था और आज के दिन भी कैडबरी की ये डेरी मिलक चॉकलेट तो पूरी दुनिया में सबसे फेमस चॉकलेट है और ये बात तो मैं कह सकता हूँ कि हर इनसान की फेवरेट चॉकलेट लिस्ट में कैडबरी का नाम तो जरूर होगा इसके बाद आगे चलकर 1948 में कैडबरी ने पहली बार इंडिया में अपनी चॉकलेट बेचना शुरू किया और आज के दिन तो दुनिया के 55 से भी जादा देशों में कैडबरी का पूरी तरह से बोल बाला है दोस्तों इस वीडियो को लाइक करके आप हमें मोटिवेट कर सकते हैं और दूसरों को भी मोटिवेट करने के लिए इस वीडियो को शेयर जरूर करना और आगे भी ऐसी ही मोटिवेशनल वीडियोस देखने के लिए अपने खुद के चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही इस बेल आइकन को भी जरूर दबा देना